हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सभी? आशा कि आप सभी घर में होंगे और सुरक्षित होंगे। प्यारे बच्चों, कल हमने आपका हिंदी व्याकरण से पाठ नंबर एक किया था, जो था भाषा। आज हम कर रहे हैं पाठ नंबर दो, जिसका नाम है वर्ण विचार, जिसका नाम है वर्ण विचार। मैं आपको पहले ही कक्षा में इस पाठ से संबंधित पूरी बातें बता चुका हूँ और मैंने इसको कक्षा में पहले पढ़ाया भी था। चलिए आज इससे जुड़े हम कुछ तत्वों को जान लेते हैं, जिससे आपकी पाठ का क्या हो जाएगा, रिवीजन हो जाएगा। आप दोबारा इस पाठ को दोहरा पाएँगे। ध्वनि के लिखित रूप को वर्ण कहते हैं। ध्वनि के लिखित रूप को वर्ण कहते हैं। या वर्ण की मैंने परिभाषा भी लिखवाई थी कि वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई है और जिसके और टुकड़े नहीं किए जा सकते हैं। यानी जो भाषा है उसकी सबसे छोटी इकाई क्या है, वर्ण है। वर्ण को हम ध्वनि भी बोलते हैं। वर्णों के क्रमबद्ध समूह को वर्णमाला कहते हैं। कई बार हम ये लिख देते हैं कि वर्णों के समूह को वर्णमाला कहते हैं, तो ये क्या है, वर्णमाला की परिभाषा होती है। वर्णों के दो, वर्णों को दो भागों में बांटा गया है, स्वर और व्यंजन। जो आप पहली क्लास से या फिर नर्सरी से पढ़ते आ रहे हो, ए अनार आ आम, ये क्या स्वर होते थे, और क कबूतर ये पढ़ते थे आप, ये व्यंजन होते थे। स्वरों को दो भेद होते हैं, ह्रस्व और दीर्घ। व्यंजनों को तीन भागों में बांटा गया है, स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन और ऊष्म व्यंजन। ठीक है, आगे पढ़ेंगे इनके बारे में हम। फिर है अंग और अह, वह अंग अयोगवाह कहलाते हैं। ये क्या कहलाते हैं? ये अयोगवाह कहलाते हैं। ये क्या कहलाते हैं? अयोगवाह कहलाते हैं। स्वर के बदले हुए रूप को मात्रा कहते हैं। स्वर के बदले हुए रूप को मात्रा कहते हैं। देखो जो स्वर है ना, उनको हम व्यंजनों के साथ प्रयोग करते हैं, लेकिन स्वर की क्या होती है, एक मात्रा होती है, एक चिन्ह होता है, जिसको हम व्यंजनों के साथ लगाते हैं। जैसे हम क लिख रहे हैं, उसके साथ हम आ लगा देते तो का हो जाता है, लेकिन हम उसके पीछे आ नहीं लगाते, हम एक मात्रा लगा देते हैं। उसके बाद हम करते हैं इससे जुड़ा हुआ अभ्यास। ठीक है, चलिए अभ्यास में देखते हैं क्या है। ये सबसे पहले दिए हुए हैं बहुविकल्पीय प्रश्न उत्तर। इसमें क्या है, भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है? भाषा की सबसे छोटी इकाई है वर्ण। भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है? वर्ण। स्वर और व्यंजन का क्रमबद्ध समूह कहलाता है। क्या कहलाता है? ये स्वरमाला, वर्णमाला। स्वर और व्यंजन का क्रमबद्ध अभी अभी पढ़ा हमने, क्या कहलाता है? वर्णमाला। अनुस्वार है। अनुस्वार क्या है? अंग है ये सभी। देखो जो अनुस्वार होता है ना, अनुस्वार क्या होता है? जिसकी बोलते समय ध्वनि नाक से निकलती है, जैसे पतंग, रंग। ठीक है, आप नाक बंद करके उसको नहीं बोल सकते, तो अनुस्वार होते हैं। तो अंग क्या है यहाँ पर? अनुस्वार है। अंतस्थ व्यंजन है। देखो आपको मैंने व्यंजन बताए थे कि स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ, ऊष्म। ठीक है, तो ये र ल व ये क्या है? अंतस्थ व्यंजन है। ये क्या है? ये ऊष्म है। और तैत है ये स्पर्श व्यंजन है, ठीक है। तो ये ल है, ये क्या है? अंतस्थ व्यंजन है। अब देखो हमने यहाँ पर क्या भरने हैं, रिक्त स्थान भरने हैं। क्या भरने हैं? रिक्त स्थान भरने हैं, जो बहुत ही आसान है, आपकी बुक में दिए हुए हैं। अब देखो यहाँ पर सबसे पहले देखो, वर्णों के व्यवस्थित समूह को क्या कहते हैं? ऊपर भी आया था, वर्णमाला कहते हैं। क्या कहते हैं? वर्णमाला कहते हैं। हिंदी में ग्यारह तथा तैतीस हैं। क्या है ये? हिंदी में ग्यारह क्या है? स्वर हैं, और तैतीस क्या है? व्यंजन हैं। उसके बाद देखो, स्वर के बदले हुए रूप को क्या कहते हैं? मात्रा कहते हैं। ये सारी बातें ऊपर आई थी अभी अभी। क्ष, त्र, ज, श्र, ये क्या हैं? ये संयुक्त व्यंजन हैं। मैंने तुम्हें बताया था जैसे क्षय होता है, ये कैसे बनता है? ये क प्लस में श से मिल जुड़कर बनता है। उसके बाद देखते हैं हम आगे क्या है। आगे दिया हुआ है, आगे देखो, आगे हमारे पास कुछ शब्द दिए गए हैं, हमें उनको क्या लगानी है? अनुस्वार और अनु-, अनुनासिक लगाना है, यानी इनके साथ ही हम इनको बोलते हैं। जैसे बंदर है, अब बंदर के ऊपर ये बदर है, बदर नहीं होता, बंदर है, ठीक है। ये ऊपर क्या आ जाएगा? जो अंक है उसकी मात्रा आ जाएगी। चंदा के ऊपर भी क्या आ जाएगी? अंक की मात्रा आ जाएगी। अंगूर के ऊपर भी आ जाएगी, अंक से तो अंगूर होता है, आप सभी को पता है। लेकिन जिनके पीछे पहले ही मात्रा है वहाँ हमेशा चंद्र बिंदु आता है, ठीक है। पाँच, आँख, ठीक है, दंग, बांस, कर लोगे इनको आप सभी को, दांत, ठीक है। ये बहुत ही आसान है। जहाँ पर ज़्यादातर जो बिना मात्रा के कोई भी व्यंजन होता है, ठीक है, उस पर तो क्या आएगा? हमेशा अनुस्वार आएगा, और जो मात्रा के साथ होता है उस पर हमेशा अनुनासिक आएगा, यानी चंद्रबिंदु आएगा। चलिए आगे चलते हैं हम। आगे क्या है? आगे है, आगे देखते हैं हम, हमारा यहाँ पर भाग एक हो गया। आगे क्या है इसमें? आगे है ये कुछ ध्वनियाँ हैं, इनके चार चार शब्द बनाना है, ये आपने स्वयं करना है। और यहाँ पर क्या है, पाँच में क्या दिया हुआ है? इसमें दिया हुआ है कि दिए गए शब्दों की ध्वनियाँ अलग करके लिखिए, इनकी ध्वनियाँ अलग करके हमने लिखनी है, ठीक है। जैसे यहाँ पर आप किताब ले लो, क्या ले लोगे? किताब। तो इसको आप कैसे लिखोगे? क धन यानी प्लस का निशान, जमा का निशान, तय, ठीक है। और अगर जैसे क है यहाँ पर, क्या है यहाँ पर? क है, तो क किसकी मात्रा लगी हुई? छोटी की मात्रा लगी हुई है, क, ठीक है, जमा में ई, ठीक है, तय, जमा में आ, ठीक है, फिर जमा में क्या हो जाएगा? ब। अगर आप हलंत लगाते तो आगे पीछे ए भी हो जाएगा, ब, बाद में ए की आवाज़ आ रही है, ठीक है। तो ऐसे आपने क्या करनी है, इन सब की ध्वनियाँ लगानी है। ऐसे इन सब की ध्वनियाँ अलग अलग करके आपने लिखनी है। और नीचे क्या दिए हुए हैं, नीचे आपके क्या दिए हुए हैं, प्रश्नों, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ये सभी मैं बुक में आपके करवा चुका हूँ, पहले ही आपकी बुक में ब्लैक बोर्ड या श्यामपट्ट के माध्यम से लिखवा चुका हूँ। तो प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप सभी को वीडियो अच्छी लगेगी, आप सभी मन लगाकर वीडियो को देखेंगे और आप सभी को जो भी मैंने समझाया है समझ में अवश्य ही आएगा। तो प्यारे बच्चों, आज के लिए इतना ही। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।